गर्मियों में हलके फुलके खान पान को ही प्राथ मिक्ता देनी चाहिए गर्मियों में हमें ज्यादा से ज्यादा तरल पधार्थ लेने चाहिए तरल पधार्त पाचन में भी ठीक होते हैं गर्मियों में मिलने वाले फलों को प्राथ मिक्ता से अपने खान पान में शामिल कर हम गर्मी से भी राहत पास सकते हैं और इनके सेहत संबंधी फाइदे भी हासिल कर सकते हैं दरसल फलों में पानी की मात्रा अधिक होती है और ये जल्दी पच्चते भी है इसलिए आज की इस वीडियो में आईए जानते हैं कौन से फल हमारी सेहत के लिए फाइदे मंद होते हैं रसीले फलों में एक महत्वपूर्ण और उपयोगी फल है अंगूर अंगूर से हमें सेहत संबंधी अनेक फाइदे हासिल होते हैं इस कुदरती फल में हमारे लिए उपयोगी पानी भरा होता है अंगूर को प्राथमिक रूप से अपने खान पान में नियमित रूप से शामि करना चाहिए अंगुर खाने से हमें पाचन के समस्या में फाइदा हासिल होता है पका हुआ अंगुर तासिर में ठंडा होता है अंगुर हमारे शरीर में आई पानी की कमी को दूर करता है अंगुर की खुबी है कि यहां हमारी शरीर को तेजी से उर्जा से भर देता है गर्मि तर्बुच में विटामिन A, B, Potassium, Magnesium और विटामिन B और Antioxidants पाए जाते हैं यह जल्दी पचता है तर्बुच इम्यून सिस्टम को भी मजबूती देता है इसलिए गर्मियों के मोसम में तर्बुच को शामिल करना चाहिए आम गर्मियों में हमें गर्मी से राहत ही नहीं द प्रतिरोधक्षमता को बढ़ा कर कई रोगों से बचाता है आम हमारे पाचन तंत्रों को भी मजबूत बनाता है जो गर्मियों में हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है गर्मियों में खीरा खाना भी फाइदे मन माना जाता है खीरा भी हमें गर्मी से राहत देता है इसे खाने से पेट भरता है और कबज की समस्या से छुटकारा मिलता है खीरे में लगभग 96 फिजदी पानी और बाकी 4 फिजदी फाइबर्स होते हैं इसमें सिलीका नामक तत्व प्रचुर मातरा में पाया जाता है जो उतकों को जोड़ने का काम करता है खीरे म केलोरी नहीं होती है गर्मियों में टमाटर खाना भी फाइदे मन माना जाता है लाइकोपीन जैसे एंटी ओक्सिडेंट वाला टमाटर पानी से भरपूर होता है रोजाना टमाटर खाने से न केवल तेज धुप से होने वाले नुकसान से बचा जा सकता है बलकि बुढ़ा आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड टिप्स आपको हमेशा मिलती रहे धन्यवाद